Hi everyone, welcome back to Akhsuna kitchen. मैं हूं कविता। चले आज हम बनाते हैं मटर पनीर, लेकिन बहुत ही झटपट से बनाएंगे, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो अगर आपको कभी जल्दी से मटर पनीर बनाना है तो आप ये तरीका फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो इसके लिए यहाँ पे मैं ले लूँगी एक प्रेशर कुकर। तो एक मीडियम साइज़ का प्याज को मैंने ऐसे ही रफली काट लिया है। अब हम इसको डाल देंगे प्रेशर कुकर पर। उसके बाद में हम डाल देंगे एक टमाटर, मीडियम साइज़ का टमाटर है ये। तो इसको बड़ा बड़ा साइज़ में ही काट के डालना है, बहुत ज़्यादा छोटा नहीं करना है। और ये देखिए, अब मैं डाल दूँगी यहाँ पे लहसुन 10 से 12, और ये 2 इंच अदरक का टुकड़ा है, इसको भी रफली काट लिया है मैंने। अब 3 लौंग डाल देंगे। एक टुकड़ा दालचीनी का डाल दिया है मैंने, छोटा सा टुकड़ा है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं डाला है। और 2 ये छोटी इलायची डाल दिया है। अब ये देखिए, ये है काजू। तो मैंने यहाँ पे 15 से 20 काजू डाल दिया है। अगर आपके पास काजू ना हो तो आप वाटरमेलन सीड भी डाल सकते हैं। और ये ड्राई चिल्ली डाल दिया है मैंने, तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच धनिया का सीड डाला है और आधा चम्मच ही जीरा का सीड भी डाल दिया है। अब थोड़ा सा पानी डालेंगे, लगभग एक बॉल। उसको अच्छी तरह से मिला लेंगे और ढक्कन लगा के हम बस मसालों को पकाएंगे। तो पकाने के लिए अब हम इसको प्रेशर कुकर में एक सीटी लगाएंगे, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, मसाला जल्दी से पक जाता है। वैसे तो अब हम ऐसे कच्चा मसालों को पीस के भी बना सकते हैं, लेकिन ये कभी-कभी होता है ना, घर में गेस्ट आ जाते हैं तो हमारे पास टाइम नहीं रहता है, लेकिन कुछ अच्छा सा बना के खिलाना होता है, तो ये तरीका आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाता है। ये देखिए, एक सीटी तो लग गया है। अब मैंने गैस को ऑफ कर दिया है, लेकिन प्रेशर कुकर को अपने आप ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जैसे ही ठंडा हो जाएगा उसके बाद में ढक्कन को निकाल लेंगे। ये देखिए, मसाला सारा पक गया है बहुत ही अच्छी तरह से। अब टमाटर का छिलका निकाल लेंगे। तो इसीलिए मैंने टमाटर को बड़ा बड़ा साइज में ही रखा है। छिलका इस तरह से निकाल देंगे तो हमारा जो मसाला का पेस्ट है बहुत ही अच्छा फाइन पेस्ट बन जाता है। तो ये देखिए, छिलका तो निकाल दिया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे खड़ा मसाला को भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैंने रख दिया है, बाद में मैं गरम मसाला का यूज़ नहीं करूँगी। अगर यहाँ पे खड़ा मसाला आप निकाल देते हैं तो बाद में फिर थोड़ा सा गरम मसाला का यूज़ करना पड़ेगा। तो अब हम इसको पीस लेते हैं। ठंडा हो गया है ये बहुत ही अच्छी तरह से। तो पीसते समय हमें इसको बहुत ही अच्छे अच्छा सा फाइन पेस्ट बनाना है, क्योंकि ग्रेवी हमें थोड़ा सा स्मूथ सा ही चाहिए। तो ये देखिए, बहुत ही अच्छा सा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। अब ये रेडी है। चलिए अब मसाला को रख देते हैं साइड में। हम पनीर देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम जितना पनीर ले लिया है। एग्जैक्ट मेजरमेंट पता नहीं क्योंकि ये मैंने घर में बनाया है। तो अगर आप चाहें तो कमेंट कीजिएगा, मैं पनीर का रेसिपी भी डाल दूँगी आपको, पनीर कैसे बनाना है उसको भी। बहुत ही अच्छा सा सेट हुआ है ये पनीर, ये देखिए। और वैसे भी घर का बना हुआ चीज़ है, टेस्टी तो होगा ही। तो आपको जैसा शेप पसंद है उसी हिसाब से पनीर को काट लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए, ये जो मटर है, ये हमने मैंने इसका वीडियो भी डाला हुआ है, फ्रोज़न मटर कैसे बनाना है, ये वही मटर है। तो मटर को मैंने थोड़ा सा गर्म पानी डाल के भीगने के लिए रख दिया है। ये सॉफ्ट भी हो जाएगा और जो भी आइस क्रिस्टल है वो भी मेल्ट हो जाएगा।
चलिए अब पनीर फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे कढ़ाई गरम कर लिया है। मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको मस्टर्ड ऑयल पसंद नहीं है तो आप रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर मस्टर्ड ऑयल यूज़ करते हैं तो तेल को बहुत ही अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे, उसके बाद में ही पनीर को डालना है, नहीं तो फिर मस्टर्ड ऑयल का थोड़ा सा स्मेल रह जाता है। तो अच्छी तरह से तेल गर्म होने के बाद में मैंने पनीर को डाल दिया है। अब हम इसको बस दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे तो पनीर उतना चुई नहीं बनेगा। तो ये देखिए अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। तो निकालने के बाद में तुरंत हमें ठंडा पानी में डालना है। पानी आप यहाँ पे फ्रिज का ठंडा पानी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने नॉर्मल पानी ही लिया है। तो ये देखिए पनीर फ्राई हो गया है, हमारा मसाला भी रेडी है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं मटर पनीर। अब मैं एक्स्ट्रा ऑयल निकाल दूंगी, बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है। अगर आप थोड़ा ज़्यादा तेल खाना पसंद करते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए अब तेल पर ही मैंने डाल दिया है आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल दूंगी। ऐसा तेल में ही डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा आता है और कलर भी अच्छा आता है। तो उसके बाद में मैंने जो हमने पीस के रखा हुआ था मसाला को डाल दिया है। मसाला डाल के हम अच्छी तरह से पकाएंगे। अब उतना ज़्यादा पकाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि मसाला ऑलमोस्ट पका हुआ ही है। तो ये देखिए अब नमक भी डाल दिया है मैंने अकॉर्डिंग टू टेस्ट, सारा चीज़ डाल दिया है। अब हमें यहाँ पे कुछ ऐसा डालना नहीं है क्योंकि ऑलरेडी हमने सब कुछ डाल दिया है। अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अगर हम मसाला पीसते समय बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करेंगे तो मसाला पकाने में उतना टाइम नहीं लगेगा, लेकिन जितना पानी का यूज़ किया है उतना पानी सूखने तक हमें मसाला को पकाना है। तो ये देखिए लगभग तीन से चार मिनट लग गया मुझे मसाला को पकाते हुए। उतना ज़्यादा पानी नहीं डाला था तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा। अब हमारा मसाला पक गया है, अच्छी तरह से मसालों ने तेल छोड़ दिया है। ये देखिए अब हम डालेंगे यहाँ पे मटर। तो मटर को हमें थोड़ी देर पकाना है, इसीलिए मैंने मटर को पानी के साथ में ही डाल दिया है। तो जो गर्म पानी डाल के भिगोया था वो आइस क्रिस्टल मेल्ट होने के बाद में मैंने पानी चेंज कर दिया था। तो ये दूसरा फ्रेश वाटर था, तो उसके साथ में ही मटर को भी डाल दिया है। अच्छी तरह से मिला लेंगे, उसके बाद में ढक के मटर को पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो गया है मटर को पकते हुए, मटर पक गया है। अब हम डालेंगे यहाँ पे पनीर। तो पनीर को मैंने पानी में ही छोड़ दिया था। अब पनीर डाल के हमें बहुत ही हल्के हाथों से चलाना है, नहीं तो फिर पनीर टूट जाएगा। बहुत ही आराम आराम से चलाना पड़ेगा। तो पनीर डाल के अब बस दो मिनट के लिए पकाएंगे, उससे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस मसाला पनीर के अंदर घुस जाए उतना ही पकाना है। तो मैंने ढक दिया है, लो फ्लेम पर पकाया है दो मिनट के लिए। हमारा मटर पनीर बन के तैयार हो गया है। ये देखिए बहुत ही जल्दी बन जाता है ये मटर पनीर, लेकिन टेस्ट में कोई कमी नहीं है, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप एक बार ट्राई कर सकते हैं इस तरह से बना के। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह का है। ये ठंडा होने के बाद में और भी गाढ़ा हो जाएगा क्योंकि हमने यहाँ पे काजू डाला है, है ना। आज मैंने हल्का सा ड्राई वाला मटर पनीर बनाया है। अगर आपको थोड़ा सा ग्रेवी वाला पसंद है तो आप पानी की क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं।
तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यूज़ नहीं किया है। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। ठंडा होने के बाद में ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। तो इसी तरह का कंसिस्टेंसी मुझे चाहिए था। अगर आपको ग्रेवी थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो आप पानी की क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो ये लीजिए झटपट सा हमारा मटर पनीर बनके तैयार हो गया है। अब आप भी एक बार इसी तरह से रेसिपी फॉलो करके बनाइएगा। और अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, comment, share और चैनल को subscribe करके साथ में बेल आइकन दबाकर ऑल में भी क्लिक कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching.